इंग्लिश कैसे सीखें यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। इस क्लास में हम इस स्टोरी के एक एक वर्ड का उच्चारण लिखकर इसे ट्रांसलेट करेंगे और इसकी वर्ड मीनिंग आपको लिखकर बताएंगे। लिखने से वो वर्ड मीनिंग आपके दिमाग में ज़्यादा समय तक रहेगी। ऐसा करने से आपको इंग्लिश पढ़ने के साथ साथ उसकी वर्ड मीनिंग भी निकालना आसानी से आने लगेगा। आज की इस वीडियो में हम ढेर सारी वर्ड मीनिंग्स और सेंटेंसेस को सीखेंगे। इसी के साथ आप कर दीजिए इस वीडियो को लाइक और मैं करता हूँ शुरू। english reading, क्योंकि ये वीडियो ट्रांसलेशन के साथ साथ रीडिंग की भी है। King Krishnadev Raya, king Krishnadev Raya, राजा कृष्णदेव राय, किंग का मतलब होता है राजा। Was fond of, was fond of, शौकीन थे। वॉज का मतलब होगा थे, फॉन्ड ऑफ का मतलब होता है शौकीन। Putting tricky questions, putting tricky questions, चकराने वाले सवाल पूछने के। यहां पर पुटिंग का मतलब होगा आस्किंग, जिसका मतलब होता है पूछना। ट्रिकी चकराने वाले, चकराने वाले, क्वेश्चंस सवाल। To Tenali Rama, to Tenali Rama, Tenali Rama से। टू हियर, टू हियर सुनने के लिए। हियर का मतलब होता है सुनना, टू हियर है तो सुनने के लिए। His witty answers, his witty answers, उनके समझदारी भरे जवाब को। विटी का मतलब होगा यहां पर समझदारी भरे, समझदारी भरे, आंसर्स जवाब। तो इसका मतलब यह हुआ कि ट्रिकी क्वेश्चंस का विटी जवाब तेनाली रमन राजा किंग देव को देते थे। वंस एक बार, वंस का मतलब है एक बार। ही आस्क्ड, ही आस्क्ड उन्होंने पूछा, ही उन्होंने, आस्क्ड पूछा। How many pigeons, how many pigeons कितने कबूतर। हाउ मेनी का मतलब है कितने, पिजन्स कबूतर।
Are there, are there हैं, आर का मतलब है हैं, देयर की कोई खास मीनिंग नहीं है। In our kingdom, in our kingdom हमारे साम्राज्य में, किंगडम का मतलब होता है साम्राज्य, इन में, आर हमारे। Tenali Raman replied, Tenali Rama replied, Tenali Raman ने जवाब दिया। रिप्लाई का मतलब होता है जवाब देना, रिप्लाइड है तो जवाब दिया, जवाब दिया। Your highness, your highness Maharaj, your highness का मतलब होगा महाराज, महाराज। गिव मी, गिव मी मुझे दीजिए, गिव का मतलब होता है देना, मी मुझे। A couple of days, a couple of days कुछ दिन, अ कपल ऑफ डेज का मतलब हो सकता है कुछ दिन, कुछ दिन या फिर एक दो दिन। To find out, to find out पता लगाने के लिए, फाइंड आउट का मतलब होता है पता लगाना, पता लगाना। ही टूक, ही टूक उन्होंने लिया, टूक का मतलब होता है लिया। टूक टेक का सेकेंड फॉर्म है, टेक का मतलब होता है लेना, टूक है तो लिया। लीव्स छुट्टियां, लीव का मतलब होता है छुट्टी। For two days, for two days दो दिनों के लिए, टू का मतलब है दो, डेज दिनों, फॉर के लिए। In these two days, in these two days इन दो दिनों में। ही स्लेप्ट, ही स्लेप्ट वह सोए, स्लेप्ट का मतलब है सोए। स्लेप्ट स्लीप का सेकेंड फॉर्म है, स्लीप का मतलब होता है सोना, स्लेप्ट है तो सोए। एंड और took full rest, took full rest पूरा आराम किया या फिर पूरा आराम लिया। रेस्ट का मतलब होता है आराम, फुल पूरा।
On the third day, on the third day, तीसरे दिन। ऑन द थर्ड डे का मतलब है तीसरे दिन। ही वेंट, ही वेंट, वह गए। वेंट का मतलब है गए। वेंट गो का सेकेंड फॉर्म है। गो का मतलब होता है जाना, वेंट है तो गए। To the court, to the court, दरबार। कोर्ट का मतलब है दरबार। एंड रिपोर्टेड, एंड रिपोर्टेड, और रिपोर्ट दी। रिपोर्ट का मतलब होता है कोई आंकड़ा देना या फिर किसी चीज को लिखित तौर पर बताना। There are 9,999 pigeons. There are 99,999, 99 pigeons, कबूतर। निन्यानवे हजार नौ सौ निन्यानवे कबूतर हैं। देयर की यहाँ कोई खास मीनिंग नहीं है। आर का मतलब है पीजन्स, कबूतर। In our, in our kingdom, हमारे साम्राज्य में। Is your count correct, is your count, क्या तुम्हारी गिनती करेक्ट सही है। काउंट का मतलब होगा यहां पर गिनती या फिर गणना। काउंट सही या फिर ठीक। किंग आस्क्ड, किंग आस्क्ड, राजा ने पूछा। तेनाली रमन सेड, तेनाली रमन या फिर तेनाली रामा सेड, तेनाली रामा ने कहा। ओ किंग, ओ किंग, हे राजा, you can get it checked, you can get it checked, आप इसकी जांच करवा सकते हैं। चेक का मतलब होता है जांच करना, जांच करना। गेट चेक्ड है और यहां पर कैन है तो इसका मतलब होगा आप जांच करवा सकते हैं। By any other courtier, by any other courtier, किसी दूसरे दरबारी से। एनी का मतलब यहां पर है किसी, अदर दूसरे, कोर्टियर दरबारी।
बाई से। There can be some plus और माइनस, देयर कैन बी हो सकता है, कैन बी का मतलब है हो सकता है, हो सकता है। सम प्लस कुछ ज़्यादा और माइनस या कम, प्लस का मतलब यहाँ पर होगा ज़्यादा और या माइनस कम, कुछ कम ज़्यादा हो सकता है। वाई दैट, वाई दैट ऐसा क्यों, वाई का मतलब होता है क्यों, दैट ऐसा। किंग इंक्वायर्ड, किंग इंक्वायर्ड राजा ने पूछताछ की या फिर राजा ने जानकारी ली। इंक्वायर का मतलब होता है जानकारी लेना, जानकारी लेना, इंक्वायर्ड है तो जानकारी ली। सिंपल साधारण सी बात है, सिंपल का मतलब होगा यहाँ पर साधारण सी बात, साधारण सी बात या फिर आसान है। If the figure of count, if the figure of recount, फिर से गिनती का आंकड़ा, फिगर का मतलब होता है आंकड़ा, रिकाउंट फिर से गिनती का, इफ अगर, इज लेस, इज लेस कम है, लेस का भी मतलब होता है कम। इट मीन्स, इट मीन्स इसका मतलब होगा या फिर इसका मतलब है सम पीजन्स कुछ कबूतर, हैव गॉन, हैव गॉन गए हुए हैं, out of the kingdom, out of the kingdom साम्राज्य से बाहर, आउट का मतलब है बाहर, ऑफ के किंगडम साम्राज्य। टू मीट, टू मीट मिलने के लिए, मीट का मतलब होता है मिलना। देयर रिलेटिव्स, देयर रिलेटिव्स अपने रिश्तेदारों से, रिलेटिव्स का मतलब होता है रिश्तेदार, देयर अपने, दोज उनसे, दोज का मतलब यहां पर होगा उनसे। लिविंग, जो रह रहे हैं, लिव का मतलब होता है रहना, दोज लिविंग है तो जो रह रहे हैं, in other kingdoms, other kingdoms दूसरे साम्राज्यों में। If the figure, if the figure अगर आंकड़ा, इज हायर, इज हायर ज्यादा है या फिर ऊंचा है, इट मीन्स, इट मीन्स इसका मतलब होगा या फिर इसका मतलब है we are having, we are having हम रख रहे हैं या फिर हमारे पास हैं, some guest pigeons, some guest pigeons कुछ मेहमान कबूतर। सम का मतलब है कुछ, गेस्ट मेहमान, पिजन्स कबूतर। अगर आंकड़ा ज़्यादा है तो इसका मतलब ये होगा कि हमारे पास कुछ ज़्यादा मेहमान हैं। उम्मीद करता हूँ इस क्लास में बताई गई वर्ड मीनिंग्स आपको अच्छी लगी होंगी। सबसे अच्छा वर्ड कौन सा लगा इसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। इसी तरह की वीडियोस के साथ साथ ढेर सारी रीडिंग की, ट्रांसलेशन की और बहुत सी इंग्लिश सीखने वाली वीडियोस पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ये वीडियो किसी न किसी अपने एक दोस्त को, मित्र को, परिवार वाले को शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं फिर अगली वीडियो में।